आज जो ये अंदोलन हो रहा है दिल्ली में नहीं भारत के हर कोने कोने पर भारत के हर शेहर में हर कश्वे में ये अंदोलन स्वते नोजवानों ने जंडे उठाए हैं इसका कोई नेतरुत नहीं कर रहा है क्योंकि पिछले चार सालों में जितने अत्याचार हुए हैं मोधी सरकार के द्वारा और ऐसेस के जो संचालक हैं भागवत जी उसने जो अपने कड़वे शब्दों में कई बार भारत के दलितों को ललका रहा है कई बार भारत के समिधान की परदले की बात की है अनन्त हैंग्डे जो इनका मेंबर पार्लेमेंट है उसने भारत के समिधान को बदलने की बात की है तो आप समझे कि यह बाबा साथ बाबू जी अर्मान वरकासी राम जी के सपाई जग रहे हैं अपनी सोई आंके खोल रहे हैं इनके पाथ हम यह जने ना सामाजिक आजादी मिल पाई है ना आर्तिक सब की आजादी मिल पाई है सुरब कुछ आजादी राजनितिक मिली थी वह भी बोट का अधिकार जो बोट का देखार मिला था उस पर हमारे जो नेता आए हमारे जो लीडर आए उन्होंने हमारे कार्थ करताओं को हमारे समाज के नोजवानों को गिरिवी रखके अपनी जोटी से की है पहले दोल गावार शुद्पसुनारी यह सब तारन के एधिकार तुलिसीदाज जी ने ने कहा था पपिर ऐसी पर लिखे अधिकारी है डुप्टी डारेक्टर को चैनल अब झनल जो 21 तारीकों जजमेंट आया है यह पूर लूप से इसको सावित कर रहे हैं देखें यह जो 20 तारीक को जुजमेंट आया है। यह जुजमेंट उस्तमनाय लेकि नहीदीसों का नहीं है। इसमें मरोभृती RSS और BJP की है। अगर उनकी जुजमेंट उसे कहते हैं जिसमें न्याय होता है। जिसमें न्याय होता है, जो हर एक के दिल की धड़कन कहती है, न्याय हुआ है, लेकिन आज देश का 40% दलित, इसको न्याय नहीं कह रहा है, तो न्याय नहीं कह रहा है, तो न्याय नहीं हुआ, यहीं एक इन का डाइवार्ट करने का एक इनकी अटेंचन को डाइवार्ट करन अपनाया गया है इसके लिए सबसे जिम्मेदार कोई है को महोधि है निरेंद्र महोधि जोंट बोलता है वो सदा धोके की बात करता है कर जो बात करता है तर्टल अमरी नहीं रहता कि इसलिए उसने जितने बाएदे किये ये जनता जनारगर चै aussi वीडाइद किया सिर्फ राजनिति करिके लिए प्राइम इस से बन गया आने वाला प्राइम इस 이것 अियृरे가 और उछया करे गया जै 되면 जैंगे दाने भाइद को कर दो